नोकिया ने जब से Android स्मार्टफोन बनाने स्टार्ट किये हैं तब से नोकिया एंडिया में दोबारा competition में आ गया है नोकिया पहले की तरह ही अपने स्मार्टफोन को बहतर बनाने में लगा है और उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए Nokia World Mobile Congress में अपने नए स्मार्टफोन लाँच करने वाला है जैसे कि Nokia 6.2, Nokia 8.1, Nokia 1 Plus और Nokia 9 PureView इस वीडियो में हम आपको Nokia 9 PureView की Complete Confirm Specification के बारे में बताएंगे Nokia 9 PureView की खास बात है इसके 5 Camera Setup सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से अगर इस डिस्प्ले की भात करें तो इसमें 5.99 इन्च की Quad HD डिस्प्ले मिलती है और fingerprint आपको इंडिस्प्ले ही fingerprint मिलता है अब processor की बात करें तो इसमें आपको Snapdragon 845 processor मिलेगा जैसा कि आप जानते होंगे कि 845 Snapdragon 10nm पर बना है और mostly सभी high-end smartphone में आपको 845 Snapdragon मिल लेकिन अगर ये Snapdragon 855 के साथ आता तो और बहतर होता क्योंकि इसी टाइम पर Samsung अपना S10 लांच करने वाला है और Xiaomi अपना MI9 दोनों में आपको Snapdragon 855 मिलेगा जो 845 से काफी बहतर है क्योंकि 855 7nm पर बना है जबकि 845 10nm बना है तो 845 से काफी बहतर प्रोसेसर होने वाला है इस टाइम पर अगर बात करें इसके camera setup की तो हाँ camera इसमें आप Nokia ने बहतरीन दिया है और 5 camera setup मिलता है आपको 12 MP के 2 camera मिलते है और 16 MP के 2 camera मिलते है एक camera आपको 8 MP का मिलता है अगर टोटल की बात करें तो आपको 64 MP का camera setup मिलने वाला है तो दो वेरियंट मिलने वाले हैं 4GB 64GB का वेरिंट होगा दूसरा 6GB और 128GB का वेरिंट होगा अगर बात करें बैटरी के तो बैटरी में आपको काफी बड़ी बैटरी मिलने वाली है 4150MH की बैटरी मिलेगी साथ में आपको फास्टован किस अपोर्ट मिलेगा अहीटीन वाट का चार्जेस साथ में मिलेगा और सही बात करें तो सबसे बड़ी बात कि Nokia इसमें इस बार आपको wireless charging देने वाला है जो कि Nokia का ये पहला phone होने वाला है जिसमें wireless charging आपको मिलेगी और Nokia इस बार Android One प्रोग्राम के साथ ना आकर इस phone को Nokia 9.0 Pie के साथ launch करेगा तो ये थीज की complete specifications और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सबस्क्राइब कर ले इसी तरह की और latest वीडियो देखने के लिए थैंक्स वाल जी